नमस्कार दर्शक मित्रों, आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे फाइनेंशियल फ्रीडम के बारे में। दोस्तों, ICICI Prudential mutual fund का एक बहुत ही बेहतरीन सॉल्यूशन है जिसका नाम है फ्रीडम एसआईपी। और फ्रीडम एसआईपी आपको फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करने में सहायता कर सकता है। लंबे अवधि में आपको फ्रीडम एसआईपी पैसिव इनकम बना के दे सकता है। तो इसके बारे में हम डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। फ्रीडम एसआईपी क्या है उसके बारे में सबसे पहले समझने की कोशिश करेंगे। कैसे फ्रीडम एसआईपी काम करता है उसको भी हम वीडियो में एग्जाम्पल के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे और कैसे ये आपको पैसिव इनकम बना के दे सकता है उसके बारे में भी वीडियो में डिटेल में चर्चा करेंगे। तो आप सभी से यही अनुरोध रहेगा कि आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और एक बहुत ही बेहतरीन सॉल्यूशन है तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा अपने परिवारजनों के साथ और अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों, फ्रीडम एसआईपी ICICI Prudential का एक बहुत ही बेहतरीन सॉल्यूशन है जो आपको फ्रीडम देता है आपके ड्रीम को लीव करने के लिए। दोस्तों, कई सारे हमारे ड्रीम होते हैं बट मनी के शॉर्टेज के कारण आपको वो ड्रीम अचीव करने में बहुत ज्यादा डिफिकल्टी आ सकती है और फ्रीडम एसआईपी आपको पैसिव इनकम बना के आपके जो ड्रीम होते हैं उसको अचीव करने में सहायता करता है। दोस्तों, हर एक इन्वेस्टर फ्रीडम चाहता है, freedom to follow his passion, freedom to travel world, freedom to decide when to retire और freedom to live life as he want. तो ये सारे के सारे लोगों के ड्रीम होते हैं और उसके लिए पैसे लगते हैं और फ्रीडम एसआईपी के माध्यम से आप अपना पैसिव इनकम बना सकते हैं। आपको कंटिन्यूअसली इनकम मिलती रहेगी और उसके माध्यम से आप अपने कई सारे जो ड्रीम है उसको फुलफिल कर सकते हैं। तो दोस्तों, फ्रीडम एसआईपी कैसे काम करता है उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो दोस्तों, ये एक SIP plus SWP solution ICICI Prudential ने बिल्ड किया है, जिसमें आप सर्टेन नंबर ऑफ ईयर के लिए एसआईपी करेंगे और उसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे कितने सालों के लिए आपको इसमें एसआईपी करनी है। कई सारे ऑप्शन आपको दिए जाते हैं। उसके बाद ऑटोमेटिकली जो आपका फंड बनेगा एसआईपी के माध्यम से वो ऑटोमेटिकली एक टारगेट हाइब्रिड स्कीम में स्विच हो जाएगा और उसमें से हर महीने आपको ऑटोमेटिकली मंथली इनकम यानी कि सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान स्टार्ट हो जाएगा और इसके माध्यम से आप कंटिन्यूअसली पैसिव इनकम बना सकते हैं। तो दोस्तों, इसके अंदर कई सारे ऑप्शन आपको आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल प्रोवाइड करता है। सबसे पहले तो आपको एक एसआईपी अमाउंट डिसाइड करना है। आप हजार रुपए की एसआईपी कर सकते हैं, आप दस हजार की एसआईपी भी कर सकते हैं, आप पचास हजार की एसआईपी भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको फ्रीडम एसआईपी का टाइम फ्रेम मतलब कि टेनर सिलेक्ट करना है। आपको डिफाइंड टाइम फ्रेम में से ही कोई एक टाइम फ्रेम सिलेक्ट करना है, आठ साल, दस साल, बारह साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल और तीस साल। ये ऑप्शन आपको आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल प्रोवाइड करता है। इसमें से एक ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है और ये ऑप्शन के हिसाब से आपका एसआईपी चलेगा। आपका एसआईपी आठ साल आप चल चला सकते हैं, दस साल चला सकते हैं या तीस साल भी आप अपना एसआईपी चला सकते हैं। उसके बाद आपको सोर्स स्कीम सिलेक्ट करनी है। सोर्स स्कीम में आपका एसआईपी रहेगा और टारगेट स्कीम में आपका ऑटोमेटिकली पैसा एसआईपी खत्म होने के बाद स्विच हो जाएगा और वहां से टारगेट स्कीम से आपको ऑटोमेटिकली मंथली इनकम आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये पूरा का पूरा प्रोसीजर है फ्रीडम एसआईपी स्टार्ट करने के लिए। अब आपको कैसे पैसिव इनकम मिलती है उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो दोस्तों सपोज आप दस हजार रुपए की एसआईपी करते हैं आठ साल के लिए, तो आठ साल के बाद ऑटोमेटिकली आपको दस हजार रुपए का मंथली इनकम आना स्टार्ट हो जाएगा। एसआईपी के अमाउंट का वन एक्स आपका मंथली इनकम होता है। अगर आप पंद्रह हजार की एसआईपी करते हैं तो आठ साल के बाद आपको हर महीने पंद्रह हजार रुपए आपके अकाउंट में आएंगे। सपोज आप लंबे अवधि के लिए एसआईपी कर सकते हैं तो आप दस साल का एसआईपी टाइम फ्रेम सिलेक्ट कीजिए, तो वहां पे आपका मल्टीप्लायर बनता है एसडब्ल्यूपी का 1.5 टाइम। मतलब कि अगर आप दस हजार की एसआईपी करते हैं तो दस साल के बाद आपको हर महीने आपके बैंक अकाउंट में पंद्रह हजार रुपए आते रहेंगे लाइफ टाइम तक। अगर आप बारह साल के लिए एसआईपी करते हैं तो आपका एसडब्ल्यूपी का मल्टीप्लायर बनता है दो एक्स टू एक्स का, वहां पे आपको हर महीने फिर बीस हजार रुपए आने चालू हो जाएंगे बारहवें साल के बाद। अगर आप पंद्रह साल की एसआईपी करते हैं तो उसके बाद आपका मल्टीप्लायर बनता है थ्री एक्स का, मतलब कि दस हजार की एसआईपी आप पंद्रह साल के लिए करेंगे और उसके बाद आपको हर महीने तीस हजार रुपये मंथली पैसिव इनकम मिलती रहेगी। अगर आप लंबे अवधि की एसआईपी करते हैं, आपको रिटायरमेंट के लिए प्लान करना है, आप बीस साल की एसआईपी करते हैं दस हजार रुपये की, तो उसके बाद आप बीस साल के बाद रिटायर हो सकते हैं और आपको हर महीने पचास हजार रुपये आपके बैंक अकाउंट में मिलेंगे और उसको आप फिर एज ए मंथली आपका जो खर्चा होता है उसके लिए यूज कर सकते हैं और आराम से आप अपना रिटायरमेंट सेकंड इनिंग एंजॉय कर सकते हैं। पच्चीस साल के लिए भी अगर कोई यंग व्यक्ति है तो पच्चीस साल की एसआईपी कर सकता है और पच्चीस साल के बाद आठ गुना उनको हर महीने इनकम मिलेगी। दस हजार की एसआईपी पच्चीस साल के लिए आप करते हैं तो आपको अस्सी हजार रुपये हर महीने मिलेंगे। जरूरी नहीं है आप दस हजार की एसआईपी करें, आप दो हजार की एसआईपी भी कर सकते हैं, आप बीस हजार की एसआईपी भी कर सकते हैं। अगर आप तीस साल के लिए एसआईपी करते हैं तो आपको हर महीने तीस साल के बाद बारह गुना आपके एसआईपी का इंस्टॉलमेंट एज अ इनकम मिलेगा। मतलब कि दस हजार की एसआईपी भी आपको एक लाख बीस हजार रुपये का मंथली इनकम मिलता रहेगा और उसको आप अपने रिटायरमेंट के लिए यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक बहुत ही बेहतरीन सॉल्यूशन है जिसको आप इंप्लीमेंट करके अपना पैसिव इनकम डिफाइन कर सकते हैं कि आपको कितने समय के बाद कितने पैसे चाहिए और उसके हिसाब से आप अभी से ही अपना निवेश करना स्टार्ट कर सकते हैं।
दोस्तों, सोर्स और टारगेट स्कीम में, स्कीम के बारे में चर्चा करें तो सोर्स स्कीम के अंदर जो सारी की सारी ICICI Prudential mutual fund की इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम है उसमें आप अपना निवेश कर सकते हैं, जिसमें ICICI Prudential blue chip fund, multi cap fund, India opportunity fund, large and mid cap fund, small cap, mid cap fund, dividend yield fund, focus equity fund, balance advantage fund, value discovery fund, equity and debt fund, multi asset fund, even tax saver fund भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। रिटायरमेंट फंड भी है, उसमें भी आप अपना एसआईपी कर सकते हैं। और टारगेट स्कीम आपकी हाइब्रिड स्कीम रहेगी ताकि आपका जो सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान है वहां पे आपको सस्टेनेबल इनकम मिलती रहे। टारगेट स्कीम में आप मल्टी एसेट फंड ले सकते हैं, इसके अलावा एसेट एलोकेटेड फंड भी ले सकते हैं, बैलेंस एडवांटेज फंड भी ले सकते हैं और इक्विटी एंड डेट स्कीम भी ले सकते हैं। और अगर आप टैक्स सेवर में अपनी एसआईपी कंटिन्यू करना चाहें तो उसमें आप रिटायरमेंट हाइब्रिड एग्रेसिव प्लान भी कंसिडर कर सकते हैं एज अ टारगेट स्कीम। तो दोस्तों, ये आपको सोर्स और टारगेट स्कीम पहले से ही सिलेक्ट करनी है जब आप अपना एसआईपी रजिस्टर कर सकते हैं। और करंटली अगर आप देखें तो ICICI Prudential का small cap fund, mid cap fund, focus equity fund, value discovery fund बेहतरीन विकल्प है जिसमें आप लंबे अवधि के लिए अपना फ्रीडम एसआईपी रजिस्टर कर सकते हैं। एग्जाम्पल के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे आपको फ्रीडम एसआईपी के माध्यम से लाइफ टाइम तक पैसिव इनकम मिल सकती है। सपोज आप दस हजार रुपए की एसआईपी करते हैं आठ साल के लिए, तो आप आठ साल के अंदर नौ लाख साठ हजार रुपए निवेश करेंगे। अगर आपका जो टारगेट स्कीम है, सोर्स स्कीम है, वो अगर आपको तकरीबन बारह परसेंट के आसपास का सीएजीआर रिटर्न बना के दिए, जनरली जो आपकी सोर्स स्कीम है वो इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम है, तो बारह से पंद्रह परसेंट के आसपास का सीएजीआर रिटर्न वो आपको बना के दे सकती है। हिस्टोरिकली कई सारी स्कीम ने ऐसा रिटर्न बना के दिया है। तो अगर सिर्फ बारह परसेंट का रिटर्न भी आपको मिलता है सीएजीआर आपके एसआईपी पे, तो आपका नौ लाख साठ हजार रुपये आठ साल के बाद पंद्रह लाख सत्तर हजार रुपये हो जाएगा। और उसमें से अगर आप दस हजार रुपये का विड्रॉल भी लेते हैं तो वो ईयरली बनता है सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट का विड्रॉल। अगर आपका जो हाइब्रिड स्कीम है वो आपको आठ से दस परसेंट का सीएजीआर रिटर्न बना के दिए, तो आपका जो एसडब्ल्यूपी अमाउंट है एनुअली वो आपके हाइब्रिड स्कीम का रिटर्न है उससे कम ही रहेगा और लाइफ टाइम तक आपका सिस्टमेटिक विड्रॉल चलता रहेगा। अगर आप तीस साल के लिए दस हजार के एसआईपी करते हैं, आपका फंड आपको बारह परसेंट का सीएजीआर रिटर्न बना के दे, तो तीस साल में आप छत्तीस लाख निवेश करेंगे और आपका फंड की वैल्यू बनती है तीन करोड़ रुपए की। और तीन करोड़ रुपए में से आप एक लाख बीस हजार रुपए महीने निकालेंगे भी, तो भी अगर आप देखें ईयरली सिर्फ साढ़े चार परसेंट के आसपास का ही आप विड्रॉल ले रहे हैं तीन करोड़ में से, और ये पैसे आपको कभी भी खत्म नहीं होंगे, लाइफ टाइम तक आपको सिस्टमेटिक विड्रॉल मिलता ही रहेगा। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन विकल्प है जिसको आप अवेल कर सकते हैं।
अगर सपोज रिटर्न आपको कम भी मिले तो भी आपकी एसआईपी आपके लाइफ टाइम तक चलती रहेगी। अगर सिर्फ 10 प्लस का सीएजी का रिटर्न भी आपको आपका इक्विटी फंड बना के दे तो भी अगर आप देखें, अगर आप 30 साल के लिए 10,000 की एसआईपी करते हैं तो आपका फंड का वैल्यू बनता है तकरीबन 2 करोड़ रुपए का 10 प्लस के सीएजीआर से। और उसमें से भी अगर आप तकरीबन 1,20,000 का विड्रॉल लेते हैं महीने का, तो आपका ईयरली विड्रॉल बनता है तकरीबन 7 प्लस का, और आपका हाइब्रिड स्कीम का भी रिटर्न तकरीबन 7 से 8-9 प्लस के आसपास का रहेगा, तो भी आपका लाइफ टाइम तक ये विड्रॉल चलता रहेगा और आपके पैसे खत्म नहीं होंगे। तो फ्रीडम एसआईपी आपको लाइफ टाइम तक पैसिव इनकम बना के दे सकती है। सिर्फ आपको करना है एक एसआईपी रजिस्टर करनी है और उसके बाद आपका काम खत्म हो जाता है। ऑटोमेटिकली टाइम फ्रेम तक एसआईपी चलती रहेगी और उसके बाद ऑटोमेटिकली आपको पैसे आपके अकाउंट में मिलते रहेंगे एसआईपी के बाद। तो क्यों फ्रीडम एसआईपी में आपको निवेश करना चाहिए उसके बारे में चर्चा करें तो दोस्तों यहाँ पे आपको मार्केट टाइमिंग का कोई भी इशू नहीं रहेगा। आपको एसआईपी करनी है तो मार्केट ऊपर हो नीचे हो वो एवरेजिंग करता रहेगा एसआईपी, इसलिए आपको एंट्री एग्जिट का कोई भी चिंता नहीं है। एसडब्ल्यूपी आपका हो रहा है तो वहाँ पे एग्जिट में भी कोई भी आपको चिंता नहीं रहेगी, ऑटोमेटिकली वहाँ पे भी सब कुछ सिस्टमेटिक मोड में हो रहा है। तो यहाँ पे मार्केट कहाँ पे है उससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है, सिर्फ आपको एसआईपी फ्रीडम एसआईपी रजिस्टर करनी है और उसके बाद आपका काम हो जाता है। आपको ऑटोमेटिकली टाइम फ्रेम के खत्म होने के बाद आपका मंथली इनकम मिलता रहेगा। और जनरली हमने देखा है जो भी इन्वेस्टर गोल के साथ निवेश करते हैं वो लंबे अवधि के लिए बने रहते हैं और फ्रीडम एसआईपी आपको प्री डिफाइंड गोल प्रोवाइड कर देता है कि आपको 10 साल के लिए निवेश करना है, 10 साल के बाद आपको कितने पैसे मिलेंगे वो भी आपको पहले से ही पता है। तो ये सारे के सारे प्री डिफाइंड अगर आप देखें गोल में आ जाते हैं और वहां पे फिर इन्वेस्टर अपने एसआईपी के साथ बने रहता है और वो रिटर्न को चेज नहीं करता है। यहाँ पे रिटर्न का कोई बात ही नहीं है, आपको कितना निवेश करना है वो भी आपको पता है और आपका कितना विड्रॉल आएगा वो भी आपको ऑलरेडी पता है। तो यहाँ पे रिटर्न के लिए आपको कोई भी चिंता करने की जरूरत ही नहीं रहेगी और यही आपको लंबे अवधि में फ्रीडम एसआईपी में बने बनाए रखेगा। और जैसे कि मैंने बताया टारगेट स्कीम भी हाइब्रिड स्कीम है, तो वहां पे आपको सिस्टमेटिक विड्रॉल करना है और इसलिए आपको स्टेबिलिटी इनकम चाहिए, तो वो आपको प्रोवाइड करता है टारगेट स्कीम, जो हाइब्रिड स्कीम है, बैलेंस एडवांटेज या एसेट एलोकेटर बेहतरीन स्कीम है जिसको, जिसको आप टारगेट स्कीम कंसिडर कर सकते हैं और लंबे अवधि में ये एसडब्ल्यूपी के लिए बेहतरीन विकल्प है। तो दोस्तों फ्रीडम एसआईपी आपको FINANCIAL FREEDOM प्रोवाइड करता है आपके ड्रीम को अचीव करने के लिए। तो आप एक फ्रीडम एसआईपी जरूर रजिस्टर कीजिए, रिटायरमेंट फंड में कीजिए, फोकस फंड में कीजिए। Currently small cap and mid cap भी बेहतरीन विकल्प है जिसमें आप अपना ICICI Prudential का फ्रीडम एसआईपी रजिस्टर कर सकते हैं। दोस्तों वॉरेन बफेट का एक बहुत ही बेहतरीन कोट है, if you don't find a way to make a money while you sleep you will work until you die. दोस्तों आपको ऐसा विकल्प ढूंढना जरूरी है करंट वर्ल्ड के अंदर, जहां पे आप जब सो तभी भी आपको इनकम मिलती रहे, और यही आपको फ्रीडम एसआईपी प्रोवाइड करता है आपके लिए एक पैसिव इनकम जनरेट करके। तो दोस्तों अभी से ही आप अपना पैसिव इनकम प्लान ज़रूर कीजिए फ्रीडम एसआईपी में अपना एसआईपी करके लंबी अवधि में आप ये पैसिव इनकम का गोल अचीव कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको और भी कोई डाउट हो फ्रीडम एसआईपी के बारे में तो आप हमें दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं और फ्रीडम एसआईपी में निवेश करने के लिए भी आप हमें दिए गए नंबर, नंबर पे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अनुरोध रहेगा दोस्तों आप सभी से कि एक बहुत ही बेहतरीन सॉल्यूशन है फ्रीडम एसआईपी, तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर तक, इन्वेस्टर तक, खास करके जो नए इन्वेस्टर हैं उनके तक ये वीडियो पहुंचाइए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर एक बेहतरीन सॉल्यूशन के बारे में जानकारी प्राप्त कर सके और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर गोल बेस्ड निवेश करे। यही हमारा उद्देश्य है, इसमें आप सहायता कीजिए। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you for watching.